नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। देश में एक बार फिर से नोटों का पहाड़ मिला है। ईडी के अधिकारी नोटों के इस पहाड़ को देखकर दंग रह गए हैं। उससे भी ज्यादा चौंकाने वाली खबर यह है कि नोटों के बंडलों का धन कुबेर कोई मामूली शख्स नहीं, बल्कि एक मंत्री है जो पर्दे के पीछे से गड्डियां किसी और जरिए छुपवा रहा था। ऐसे राज्य का मंत्री जिसमें आए दिन ईडी सीबीआई को भ्रष्टाचार में एक बड़ी मछली हाथ लग रही है। ट्विस्ट का खुलासा करें उससे पहले कहां नोटों के इस पहाड़ ने तहलका मचाया है, चलिए बताते हैं। दरअसल एक बार फिर बंगाल में ही नोटों की गड्डियां बरामद हुई है। ईडी ने एक कंपनी परिसर में छापेमारी कर करोड़ों रुपए बरामद किए हैं। इस छापेमारी से कोयला तस्करी का कनेक्शन भी सामने आ गया है, जिससे न सिर्फ mamata banerjee बल्कि उनके भतीजे Abhishek banerjee के भी पसीने छूट गए हैं। बंगाल में बढ़ रहे भ्रष्टाचार पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं।
किसकी कंपनी से ईडी को मिला नोटों का पहाड़? TMC का कौन नेता ब्लैक मनी को कर रहा वाइट? ईडी की कार्रवाई से क्यों डरी ममता और अभिषेक? बंगाल में काले धन के कितने धन कुबेर?
इन सवालों ने इस बार तो ममता क्या Abhishek banerjee को सदमा दे दिया है, क्योंकि खुलासा ये हो रहा है कि ये नोटों का पहाड़ कोयला तस्करी की काली कमाई से बनाया गया है। कोयला तस्करी केस में ही ममता के भतीजे Abhishek banerjee का नाम भी शामिल है। तो ऐसे में कहीं ये प्रभावशाली नेता Abhishek banerjee तो नहीं। आगे कुछ बताएं उससे पहले ईडी की कार्रवाई में क्या मिला, कौन हत्थे चढ़ा, इस पर ईडी का धमाकेदार खुलासा बताते हैं। दरअसल ईडी ने कोलकाता की एक कंपनी परिसर में छापेमारी कर एक करोड़ चार लाख रुपए नकद जब्त किए हैं। साथ ही एक ऐसे व्यक्ति की पहचान की है जो कथित रूप से एक मंत्री के कोयला तस्करी से अर्जित अवैध धन को ठिकाने लगा रहा था, यानी ब्लैक को व्हाइट कर रहा था। इसका खुलासा खुद ईडी को मिले सबूतों से हुआ है। ईडी को यह सबूत कोलकाता में गजराज समूह के परिसरों पर छापेमारी के दौरान मिले हैं। ईडी ने धमाकेदार खुलासा करते हुए कहा है कि
यह कार्रवाई उस खास खुफिया जानकारी के आधार पर की गई, जिससे पता चलता था कि एक बहुत ही प्रभावशाली राजनीतिक नेता अपने करीबी विश्वास पात्र मंजीत सिंह ग्रेवाल के जरिए कोयला तस्करी से होने वाली अवैध कमाई को व्हाइट करने का प्रयास कर रहा है।
जब्त की गई एक करोड़ चार लाख की नकदी बेहिसाबी थी, जिसका कोई लेखा जोखा या हिसाब नहीं है। ये नकदी सालासार गेस्ट हाउस नाम की एक प्रॉपर्टी की कीमत के रूप में दी जानी थी। इस प्रॉपर्टी के लिए करीब 9 करोड़ रुपए का भुगतान किया जाना था। जब्त की गई रकम भी उसी में इस्तेमाल होनी थी। ईडी ने कहा कि इस संपत्ति की मार्केट कीमत 12 करोड़ रुपए से ज्यादा है, जबकि प्रॉपर्टी की खरीद करीब 3 करोड़ रुपए दिखाई गई है। इस प्रॉपर्टी को कम कीमत पर खरीदा जा रहा था। जानकारी के मुताबिक जांच एजेंसी ने कोलकाता की कई जगहों पर छापेमारी की थी। एक बिजनेसमैन के घर पर रेड मारकर ईडी ने उससे काफी समय तक पूछताछ भी की थी, जिसके बाद उसे हिरासत में ले लिया गया। मंजीत सिंह कोलकाता का बहुत ही नामी व्यापारी है। उसके पास से बड़ी संख्या में कैश बरामद किया गया। मामले के तार कोयला तस्करी से जुड़े बताए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि कोयला तस्करी का पैसा वाइट होने के लिए बिजनेसमैन के पास आता था। इस बात की जानकारी जैसे ही जांच एजेंसी को लगी, उन्होंने तुरंत छापेमारी शुरू कर दी। काफी लंबी पूछताछ के बाद ईडी ने उसे हिरासत में ले लिया। साथ ही उसके ठिकाने से डेढ़ करोड़ के करीब कैश भी जब्त किया गया। इस कैश का इस्तेमाल किसी प्रॉपर्टी खरीद के लिए किया जाना था, लेकिन उससे पहले ही ये नकदी ईडी के हत्थे चढ़ गई है। लेकिन बस पता ये लगाना है कि आखिर ये प्रभावशाली नेता कौन है जो बंगाल में कोयला तस्करी कर अपनी तिजोरियां भर रहा है। शक इस बात वक्त ममता के लाडले भतीजे Abhishek banerjee पर ही जा रहा है, क्योंकि कोयला तस्करी में Abhishek banerjee फंसे हुए हैं। और जैसे ही ईडी ने बंगाल में ये कार्रवाई की, नोटों का पहाड़ जब्त किया, वैसे ही Abhishek banerjee बुरी तरह कांप उठे हैं। खबर तो ये आ रही है कि बंगाल TMC में तहलका मच गया है, भगदड़ मच गई है, क्योंकि आगे ममता का न जाने कितना बड़ा नेता सलाखों के पीछे जाने वाला है। लेकिन कैसे जांच की आंच ममता तक पहुंच सकती है, तो चलिए बताते हैं। दरअसल पश्चिम बंगाल में पहले से ही ईडी कोयला तस्करी की जांच कर रही है। ये मामला पश्चिम बंगाल के आसनसोल, दुर्गापुर, बांकुड़ा और पुरुलिया में अवैध कोयला खनन और उसके व्यापार से जुड़ा हुआ है। यहाँ अवैध कोयला का व्यापार अरबों रुपयों का माना जाता है। यहाँ पर छोटे बच्चों से बड़े बुजुर्ग तक बड़ी संख्या में अवैध कोयला खनन से जुड़े हुए हैं। इन इलाकों में अवैध कोयला खदानों में घुसकर कोयला निकाला जाता है, फिर इस कोयले को ट्रकों में भरकर बाहर भेज दिया जाता है। इसी तस्करी के केस में बंगाल में बड़े-बड़े अफसर और TMC नेता फंसे हैं। आरोप लगाया गया कि ईसीएल, सीआईएसएफ, भारतीय रेलवे और संबंधित अन्य विभागों के अधिकारियों की सक्रिय मिलीभगत से ईसीएल के लीज होल्ड क्षेत्र से कोयले की चोरी की गई। इसके बाद सीबीआई ने पिछले साल 28 नवंबर को पश्चिम बंगाल के 45 स्थानों पर छापे मारे। बाद में TMC सांसद Abhishek banerjee के करीबी विनय मिश्रा पर भी छापे मारे गए। विनय मिश्रा को सीबीआई ने चार बार तलब किया, लेकिन वो एजेंसी के सामने कभी पेश नहीं हुए। सीबीआई ने विनय मिश्रा के खिलाफ गैर जमानती वारंट और लुकआउट नोटिस भी जारी किया, जिसके बाद इस केस में Abhishek banerjee की पत्नी का नाम जुड़ा। सीबीआई ने Abhishek banerjee की पत्नी रुजीरा नरूला बनर्जी और उनकी साली मेनका गंभीर को नोटिस भेजा। सूत्रों के मुताबिक गवाहों और संदिग्धों को कुछ बयानों में रुजीरा की भूमिका सामने आई। रुजीरा की फर्म संदेह के घेरे में है और इसमें कोयला तस्करी के पैसों का कुछ लेन देन किया गया। बता दें कि कोयला तस्करी मामले का मास्टरमाइंड अनूप मांझी उर्फ लाला है। आरोप है कि वो Abhishek banerjee का खास रहा है। लाला के खाते से कोयला तस्करी मामले से जुड़े अरबों रुपए का ट्रांसफर विदेश किया गया है। इसमें Abhishek banerjee की पत्नी रुजीरा बनर्जी और उनकी साली मेनका गंभीर के बैंकॉक स्थित खाते का इस्तेमाल हुआ है। दोनों मूल रूप से बैंकॉक में ही पली बढ़ी है और उनके माँ-बाप वहीं रहते हैं। पिछले दिनों ईडी ने अभिषेक की साली मेनका को विदेश जाने से भी रोक दिया था। एयरपोर्ट से उन्हें हिरासत में लिया, कई घंटे पूछताछ की गई। ईडी को शक है कि मेनका विदेश भागकर सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकती है। ऐसे में पूरे परिवार पर ईडी सख्ती से नजर बनाए हुए है और इसी बीच नोटों के पहाड़ का मिलना कई सवाल खड़े कर रहा है। और जिस तरीके से ईडी ने ये खुलासा किया है कि ये पैसा कोयला तस्करी की ब्लैक मनी है और TMC के प्रभावशाली नेता है, जिसे वो प्रॉपर्टी खरीदने में इस्तेमाल करने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही नकेल कस दी गई। जल्द ही TMC का एक और धन कुबेर सलाखों के पीछे होगा। सलग-, सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।